बिस्मिल्लाइ रख्मान रहीम नाहमद हुब रुस्वली अला रसूल करीम लीगल टेनिंग सेंटर में सब बाइयों की तश्रीफ आवरी का शुक्रिया आज का टापिक एंटी करप्शन लॉज और विल खसूस पब्लिक सर्वेंट, करप्शन, उनके खिलाफ इंक्वैरी, कम्प्लेंट, रिजिस्टेशन आफ केस्स और अरेस्ट आफ अक्यूस का प्रोसीजर डिसकास करना है सब जानते हैं कि जो करप्शन जहां तक करप्शन का तरलख है और जानते हैं कि जो करप्शन की डेफिनिशन जो है इस लीगल पैरलांस यह पीपीसी में 161 में भी है एंटी करप्शन लाज 1947 के सेक्शन पांच में मिस कंड़क्ट को डिफाइन किया गया है और इसी तरह करप्शन का एंटी करप्शन लाज में एक शेडूल दिया गया है वो सारे अफेंस जिसमें 420, 448, 431 भी है, 409 भी है, 161 भी है और मिस कंड़क्ट के रिलेटिड सेक्शन पांच भी है सबसे पहले हमारे सामने, बुनियादी चीज़ यह है, कि वो मस्ट भी अवेर, कि हाओ, क्रिमिनल के सिजार रिजिस्टर एगेंट अपाब्लिक सर्वेंट और इसका जो तरीका कार है, वो क्या है, पाब्लिक सर्वेंट के खिलाफ, कोई चार-पांच तरीकों से, कम्प्लेइन इनिशेट होती है, फास्ट अफाल, कोई भी शख्स, जिससे कोई इलिगल ग्रिटिफिकेशन, कोई ब्राइबरी, या किसी क्रिमिनल मिस कंड़क्ट का कोई पबलिक सर्वेंट मुर्तकेब होता है, तो उसके खिलाफ जस्ट एक दर्खास्त, जिस तरह उसने रिश्वत मांगी है, या गलत काम किया है, मिस कंड़क्ट किया है, विद आई विटनिस, डिरेक्टर एंटिकरप्शन को दे जाती है, और उसके साथ दो गवाहन के बैयानल फिलाफ किये जाते हैं, ये प्राइवेट कंप्रेंट का तरीका है, कि कोई भी प्राइवेट शख्स किसी भी एंटिकरप्शन के माकमे में ग्रिटिफिकेशन, ब्राइवरी और मिस कंड़क्ट के मुर्तकिप के सरकारी मुलाजम जो प्राइवेट का है, उसके खिलाफ दरखास गुजार सकता है, दूसरा तरीका है, कि कोई कोट किसी मुलाजम के खिलाफ रेफरेंस भी दे डिजी एंटिकरप्शन को, या डावीनल डारेक्टर को, उस पे कारवाई इनिशियेट होती है, कोई डिपार्टमेंट का हैड रेफरेंस भी सकता है, या कोई सूर्स रपोर्ट अगर मिलती है किसी तरीके से भी, तो उस पे भी कंप्लेंट इनिशियेट हो सकती है, और थर्ड जो है, वो सबसे जो वाइबरेंट और वाइटल वे है, वो है, कंड़क्ट आफ, रेट केसिस, ट्रैप केसिस, जिसमें रेट करते हैं, और रंगयात हों, कोई नो कोई पकड़ा जाता है, सबसे पहले हम देखेंगे कि इसकी कंप्लेंट का क्या तरीका कार है, यह अगर किसी भी गौर्मेंट के, अटेश डिपार्टमेंट जिस जो हेड अफ डिपार्टमेंट है, उन्हें अगर कोई रिलाइबर सूस मिलता है, तो उनकी जो अपनी एस्टेबलिश्मेंट है, वो इनक्वेरी करने के बाद, उस पबलिक सर्वेंट के खिलाफ, वो फरवड करती है, डिरेक्टर एंटी कर्प्शन को, यह डिजी एंटी कर्प्शन को, अब यह फरवड करने का तरीका, यह एक प्राइब कुमेट के आपने डिपार्टमेंटल जो वे है, उसके तरीके से, उ यह जिस तरह आप समझते हैं कि डिस्टर कोाइडिनेशन अफीसर है, डिस्यू होते हैं, डिस्यू हैं, कमिशनर है, या कोई सेक्टिटु गौवर्मेंट है, यह किसी भी डिपार्टमेंट का हैड है, अटेज डिपार्टमेंट का, और वे बीप्येश, उसका स्केल जो है, ये 20 से अबाव है तो उनके खिलाफ चीफ मनिस्टर से पर्मिशन लेनी पड़ेगी लेकिन इस से नीचे जो बुनियादी सकेल 19 है उसके लिए चीफ सेक्टरी से पर्मिशन लेनी पड़ती है और इन से नीचे जितने अफ्रान हैं उनके खिलाफ 16 एक से 16 तक डिप्टी डिरेक्टर और 17 से 18 तक डिरेक्टर और 19 या 19 से उपर डिरेक्टर जनरल जो है वो कंप्लेंट की इनक्वेरी करने के बाद केस रिजिस्टर करने की पर्मिशन देता है फस्ट कंप्लेंट है सेकंड रिजिस्टेशन आफ केस है अब इनक्वेरी ये सेक्शन 5 के ताथ सबसे पहले यह इफसरान कंप्लेंट रिसीव उने पर इनक्वेरी करते हैं इनक्वेरी होने के बाद फिर इनके एंटिक्रिप्शन रूल्स है पहले 1985 के रूल्स दे शयद और अब ये 2014 में नए रूल्स फार्मूलेट हुए है उनके मुताबक section 6 के मुताबक registration of case जो है वो anti-corruption का establishment department वो उसकी इजाज़त देता है और उसका schedule यही होता है कि 1 से 16 तक deputy director पर्मिशन देता है 17 से 18 तक director और 19 से उपर grade के लिए director general और 20 या 20 से उपर chief secretary और chief minister से permission लेनी पड़ती है और head of department के लिए खासकर chief minister से और यह कोई भी case prior permission के बगए रेजिस्टर नहीं हो सकता यह anti-corruption rules के मुताबक जो follow होते हैं यह उनके मुताबक procedure यही है हाँ अल्बता कोई भी red-handed कोई भी public servant result of trap arranged rate जो है उसके मुताबक उसमें किसी permission की ज़रूरती नहीं है अब उसका तरीका कार क्या है उसके लिए भी हम इल्म होना चाहिए कि अगर कोई complaint आती है trap cases के लिए तो मुतलखा assistant director director जो district में है वो district and session judge को application देता है district and session judge SGM को या किसी भी magistrate को appoint करते हैं और उनकी super union में वो rate conduct होता है और फिर rate की पूरी कारवाई अगर कोई उनके हिल्म है तो पहले note में साइन किये होते हैं दसखाशुदा note अगर बरामद होते हैं या किसी भी काम में तो वो under the super union of magistrate वो पूरे rate की कारवाई होती है मुल्जम का defense लिखा जाता है अरेस्ट करते हैं red ended अगर red ended नहीं हुआ तो फिर तो वो trap केस नहीं हुआ rate केस नहीं बनता अगर वो red ended पकड़ा गया है तो ना इसमें complaint की जरूरत है ना inquiry की जरूरत है ना उसकी arrest के लिए permission की जरूरत है जो otherwise public servant के लिए mandatory है और वो इन सारी चीज़ों को red cases में bypass का दिये जाएगा second जो registration के बाद का procedure है वो investigation है investigation पर पहले एक exhaustive lecture दिये गया है वो आपके सामने YouTube पर पढ़ा है investigation में तीन चार खाम है arrest of the accused है submission of saloon है और investigation itself collection of evidence है जिसमें हर किसम की शाद्दे घटी करना good document है तो उनको verify करवाना गवाहान के बयानात लिखना investigation का पूरा procedure और आप्रोस में किया जाएगा और यह F.I.R. जो हैं यह anti-corruption laws के ताथ जो इनके अपने establishment established थाने हैं जिने हम A.C.E. police station कहते हैं वो अरजिले में हैं और वहाँ यह F.I.R. दार्ज होती हैं एंटी-corruption establishment वहाँ पे मुकदमाद दार्ज होते हैं और जहां पे इस inquiry, investigation और इनसाब के दर्मियान डिपार्टमेंट यह समाईता है कि bribery, कोई embezzlement, illegal gratification यह misconduct के जिमरे में नहीं आता है कोई irregularity है, कोई किसी काम में direct embezzlement नहीं है और simple departmental inquiry required है तो फिर वो PDAC के ताद, PDAC 2006 के ताद, मुतलका authority यह department को anti-corruption department refer कर देता है कि आप इनकी खुद inquiry करें और inquiry करने के बाद, आप इसको deal करेंगे, उसके लिए फर्दर, मुकदमा दर्ज नहीं होते है investigation complete होने के बाद, जो submission of चलान है, complete है यह incomplete है उसका इसमें procedure जो है, वो उसी तरह है के पहले उसमें judicial action होगा और judicial action के लिए, जो authorities हैं, वो इसी तरह director in case of public servant up to grade 18 and director general in case of public servant up to grade 19, यह approval judicial action की यह mandatory यह shall be competent to approve judicial action against the public servant यह anti-corruption rules section 11, यह इसको mandatory खरार देता है हाँ अनबतर कोई senior junior के साथ हो, तो फिर भी वो ही competent authority जो senior की है वो ही इसकी permission देगी judicial action की और इसकी investigation में, जैसे पहले अर्ज किया है, कि investigation का procedure जो वो ही होगा जो पंजाब police rules 1934 में है, कि उसी को यह follow किया जाएगा अब इसके इलावा, यह तो तरीका कार है कि कैसे judicial action तर पहुंचते हैं अगर कोई inquiry या reference किसी department से आता है, तो उसका भी तरीका कार है कि उसकी investigation complete होने के बाद, अगर यह investigation officer यह समझता है कि allegation जो लगाए गए है, वो द्रोस्त नहीं है तो वो inquiry drop करने के लिए फौरी तोर पर concern administrative department को और public servant को inform करेगा और after investigation, जहां judicial action नहीं लिया गया यह नहीं बनता, यह चलान नहीं बनता, final report पर यार नहीं करते कि evidence insufficient है, तो फिर वो matter refer करते हैं computer authority को, कि आप कर लें, लेकिन यह inquiry drop anti-corruption department कर देता है department को भी refer करना दरूरी नहीं है सारे allegation false हैं, तो simple inquiry drop हो जाती है और inquiry drop करने का भी procedure जो है, उसकी recommendation जो है वो भी competent उनके authority यही है कि 17 तक director, 18 से उपर scale में यतने public servant होंगे director general, 19 के लिए additional chief secretary 20 के लिए chief secretary, हाँ, except those जो 20 और 21 में scale में head है, district coordination officer है, commissioner है, कोई secretary है किसी department का scale 20 से उपर है, तो फिर उनकी chief minister से, उनकी chief minister ही competent authority होगी, उनको उनको दोनों सूरतों में, drop करने की सूरत में भी और चार शीट की सूरत में भी, वो उनसे पर्मिशन ले जाएगी, और फिर computer authority जो है, वो फौरी तोर पर मुतलकर department को भी आगा करेगी कि, इस public servant के खिलाफ, judicial action हुआ है, या inquiry drop कर दी की जाएगी है, और final report जो है, of the cases, जो drop हुए है, वो किसी को भी rule के मुताबिक, without the permission and writing of director जो original का है, उस की permission के बगएर, उनकी copies की final report मुयसर नहीं हो सकती है। ये anti-corruption का, जो complaint handling, inquiry, case registration, investigation और चालान की अतक है, अब after चालान, फिर वोई तरीका है, जो conduct of the trial है, वो से पृतिजर होगा कोड में, जिस पहले trial पे lecture दिये जा चुके हैं, वो ये प्रोसीजर होगा, ये सारे प्रोसीजर के बाद, after completion of investigation, after judicial action, after submission of final reporter section 173, तो फिर अगला प्रोसीजर, वो ही होगा, जैसे आपके सामने पहले के बार discuss हो चुका है, कि मुल्दम को तलब की जाएगा पहले, नकूला तक्सीम होगी, console engage होगा, charge frame होगा, witness record होगे, defense evidence आएगी, 342 की statement होगी, और फिर उसके बाद, arguments और बाहस होगी, अब एक चीज़, जो further discuss करना चाहते हैं, जो कि आज का लेक्चर, anti-corruption लास्पे हैं, तो इसी तरह, ये anti-corruption establishment के बाद, National Accountability Bureau, जो उसमें नए बार्डिनेंस है, 1999, उसका procedure भी हमने discuss करना है, कि एक तो उस ला में retrospective effect रख दिया गया है, कि 85 से लेकर अफ़र्ड जितने भी corruption के cases हैं, specially mega corruption, जिसमें federal government के मुलाजम भी हो सकते हैं, provincial के भी हो सकते हैं, private person भी हो सकते हैं, और उसमें वो ला, फाटा, इन सब पे बाकी including all person जो पाकिस्तान के रहिशी हैं, including फाटा, उसका सब पे वो अपली के बल होगा, और उसमें corruption और corrupt practice को define कर दिया गया है section, NAB के section 9 में, जैसे anti-corruption के section 5 में है, PPC के 161 में है, हाँ, corruption और corrupt practice को हमारे रूपा एक्ट 1976 में भी define के गया है, कि उसके section 7, T8 में हैं, और इन सब definitions को मिला के, जितने भी public servants के खिलाफ, ये किसी के खिलाफ, mega corruption के cases हैं, वो सारे NAB में बतार reference पेज़े जाते हैं, उसका जो तरीका कार है, वो सबसे पहले बात तो ये है, कि किसी भी कोर्ट में, जैसे 173 की कारवाई अंटी कर्प्शन कोर्ट में investigation के बाद आती है, वहां हम private complaint भी करते हैं, यहां कोर्ट direct cognizance नहीं ले सके हैं, इसके लिए या तो चेर्मेन नहीं रेफरेंस अकाउंटिबिली कोर्ट में रेफर करेगा, या पिर उसकी अंडर ड्यूली अथर्टी जिसको वह अथुराइज करेगा चेर्मेन के नीचे, फिर वो अथुराइज हैं, रेफरेंस बेजने के, और यहनका trail का तरिका कार भी वही है, वो session जिस वहां पे नैप की कोर्ट में trail फर्माते हैं, और CRPC मुकमल दोर पर लाग हुए, procedure of trail, session trail ही लाग हुए जैसा session trail in cases में, session cases में हैं, उसी तरह वहां पे भी है, वहां भी तरीका कार रही है यह कि सबसे पहले, complaint आती है, complaint पर inquiry होती है, inquiry के बाद permission ली जाती है reference की investigation की or arrest warrant की, और फिर उसके बाद investigation complete करके, reference with the permission of chairman naip, वह accountability code में सब्मेट किया जाता है, इसमें financial institution को भी शामिल कर दिया गया है, कि जितने भी bank हैं, वो भी अपने तोर पे चेर्मेन नैब को, अगर कोई suspicious financial transaction है, या कोई ऐसे आला तो वाकियात हैं, जो unusual हैं, किसी के account में बहुत जादा पैसे आ रहा हैं, तो ये वो bound हैं, नैब ordinance के ताद के वो चेर्मेन नैब को, या department को वो उसकी बाबत आगाह करें, कि ये transaction unusual है, और बहुत जादा हो रही हैं, अगर वो नहीं करते तो वो खुद punishment, failure to do so, उनके लिए punishment है, गल्वन अप्टो फाइव येर, और इसके लिए international cooperation भी है, कि मुझमान जो हैं, वो चुके mega corruption में मुल्वेस होते हैं, उनकी arrest के लिए भी, चेर्मेन नैब या उसका कोई भी officer जिसको वो authorize करते हैं, वो investigation के दोरान वरंट लेकर, नैब में reference, नैब court में reference summit करता है, और इसकी investigation का, एंटी corruption में, रिमान 167 के ताथ 15 दिन तक है, और नैब के cases में investigation का रिमान 90 देस तक है, एंटी corruption केसे में, plea bargain की कोई प्रवियन नहीं है, लेकिन नैब के cases में, section 25 जो है, वो plea bargain के वो court और चेर्मेन नैब, दोनों की approval से, या दोनों में से किसी एक की approval से, या किसी appealant court की approval से, plea bargain के जो corruption की है, उसकी bargaining के इस लेवल पे तैय करके, कि अगर बीस करोड है, तो उसमें कुछ सर्टन पांच करोड पे बारगेन हो जाती है, दस करोड पे हो जाती है, तो वो देके मुल्सम रिलीज हो जाता है, लेकिन ये अब नैब में पहले रिलीज होने के बाद, वो मुकमल दोर बे पाक साफ होता था, लेकिन अब ये पिछले साल इसमें amendment भी की गई है, कि plea bargain के बावजूद, वो किसी अवामी नमेंदगी एक के ताहत की से भी उदे के लिए, वो बाद में एल नहीं रहेगा, वो 62 भी लाग होगा, 63 आफ कंस्टेशन भी लाग होगा, और वो फार हैवर फार लाइफ नायल होगा, किसी भी election के लिए, या किसी भी appointment के लिए, या किसी भी उदे के लिए, वो फार लाइफ डिस्क्वालिफाई होगा, पहले इसमें शामिल नहीं था, बाकी जहां तक मुझमान की गिरफतारी का तलक है, इंक्वैरी इंवेस्टिकेशन और परसीडिंग के बाद, जब मुझम को गिरफतार करना होता है, जो मुझम अपसकांड कर जाते हैं, और वैड करते हैं, सर्वेसाब वरांट से, कोड की प्रोक्लेमेशन से, तो उनका तरिकाकार आप से इस इनी के साथ ही बिसक्स करना चाहूंगा, कि जितने मुझमान विदर कंट्री हैं, उनकी प्रोपर्टिस तासी अटासी के अटैच करते हैं, गिरफतार किया जा सकता है, लेकिन जो आउट आफ कंट्री चले जाते हैं, उनकी गिरफतारी का भी इसी इलेक्शन में आप से शेयर करते जाएं, कि उसका तरिका कार क्या है, सबसे पहले नैप के कैसे में, या मरडर, हीनियस आफंस जो अदर वाइस बीपीसी में उनके कैसे में, या आइप आया के कैसे में बी, जो फैडरिल इन्वैसिकेशन आजिस्य करती हैं, उनके से जो दूसरे मुमालक में चले जाते हैं, इस्तियारी हो जाते हैं, उनकी गिरफ्तारी के लिए, थ्रू इंटर फोल, वरान जारी किये जाते हैं. अब उस वरान की रिक्वार्मेंट क्या है और तरीका कार क्या है? उसकी रिक्वार्मेंट एक तुफस्ट अफल, एफ आई आर की कापी, या रेफरेंस की कापी, अलांग विद ट्रॉंसलेशन इन इंग्लिश, उसके साथ अगर 161 के स्टेट्मेंट जितने गवान के हैं, वो और उसकी कोई अगर हिस्ट्री है, समरी के उस मुझरम के क्या हिस्ट्री है, पूरी फार्मेट के डेट, टेट उसकी डेटा, बर्थ क्या है, पलेस क्या है, येर क्या है, और उसके साथ वरंट अफरेस्ट, वाई कोट अंडर सेक्शन 204, जो भी मुतलका कोट है, और उसके साथ Proclamation Order Against Accuses Section 87 Along with 204 CRPC और उसके फर्दर perpetual warrant जो कि अगर उसके अदम मुझूद्गी में भी चलान तो 512 कहा जाता है दोनों सूर्टों में तो ये सारे चीज़े available हूं तो उसकी तस्वीरे या उसके कोई और travel document है वो साथ लगा कि इसका root किया है इसका root ही है कि उसकी arrest का ये सारे चीज़े requirement होने के बाद ये request district police officer के जरीए बिजवाई जाती है और वो एक warrant की इसम के हैं ये मैं एक एक warrant की बात करता जाऊं इनका purpose यही होता है कि उसम की location सीख की जाए जो wanted person है फिर उसकी बार उसकी वहीं पर detention की जाए और उसको उसकी moment को restrain करके उसको interpol के जरीए arrest करके अदालत में पेश किया जाए ताकि अदालत में surrender करे जैसे आम lawful action है बाकी ये district police officer के थूँ ये पूरी requirement फिर स्टेट्मेंट फिर स्टेट्मेंट 161 हिस्ट्री है प्रकलेमेशन आडर है पाइसो बारा की जो perpetual warrant हैं ये सारी चीज़ें district police officer request बेज़ेगा आई जी पंजाब को inspector general पंजाब provincial home department को और through home department ये interior ministry में जाएगी और interior ministry से ये director general FIA को जाएगी और through director general FIA ये interpol को भी जाएगी और interpol का जो head office है वो फ्रांस में है अब मैं ये procedure जो route requirement ये हर warrant में है और उसके warrant कितने की सम्के है sorry warrant नहीं notice कितने की सम्के है red notice है जो सिर्फ है to seek the location of the wanted person ताकि उसकी retention हो सके उसके उसके लिए red notice जारी किया जाता है yellow notice ये कौन करता है ये for the purpose of interpol कि ये yellow notice उसकी requirement भी ये हैं जो पहले बताएगी है route for request भी ये है जो पहले बताएगी है और उसका simple है locate the missing person red का था to locate the wanted person इसका है to locate the missing person are to identify a person जो अपने आपको identify नहीं होने दे रहा है उसको identify करना है या जो यहां से गयब है उसको locate करना है ये yellow notice है एक blue notice है इसकी भी requirement सेम है route भी request का सेम होगा डीपियो से लेके डिरेक्टर जनरल FIA तक और इसका blue notice जो है ये है to obtain information कि अगर वहां कोई है उसको locate करना है identify करना है या कोई किसी की वहां पर interest है in criminal investigation तो उसको उसकी सिर्फ इस notice के जरीए information अपटेट करनी है एक ये blue notice है और इसके बाद green notice है ये भी purpose of green notice है कि warn करना कि about a person criminal activities के फलाँ शखस है और अगर हमें पता चलता है ये किसी और country को चलता है जिनके एक दूसरे के साथ extradition के मुएदजात है उसके criminal activities को warn करना उसके लिए green notice जारी होगा इसके बाद एक black notice जारी करते है तो requirement भी same है और route भी same है ये सिर्फ to identify the dead bodies उसके लिए black notice है कि dead bodies जो है कि कोई किसी country की कहीं हुई है और उनको locate करने के लिए ये notice जारी होता है ये एक inter port एक special notices भी इसके के जारी होते है लेकिन वो किसी और परकर परपस के लिए है orange notice ये publish किये जाता है या बिजवाया जाता है to warn an event कि ये event जैसे 7-11 है इस किसम का कोई event होने वाला है और किसी country को पता है ये कोई event कोई person करने वाला है उसका object क्या है कि वो करता है करेगा या उसका process पता चलता है कि ये इस तरह जाके वहाँ पे उस country की public at large को threat करेगा उसकी safety को खत्रा होगा या likely to cause any serious damage to property or injury in any other country तो उसके लिए orange notice होगा और एक purple notice है purple इसका भी सेम तरीका कार है ये सिर्फ to warn about modest opportunity object, devices और concealable method जो offender यूज़ करते है अगर उसका तरीका कार है तो ये उसमें mention किया जाएगा और request information किस तरह उन offenses को resolve किया जा सकता है या उनकी investigation यहां की एक उसरे से किस तरह mutual cooperation हो सकती है रूटेस का भी यह होगा तो आज ये आप से share करना था, trial पहले हो चुका है ये सिर्फ सिर्फ आज के lecture corruption के cases के लिए था तो मैं समझता हूँ कि इस पे और भी बहुत material है जो आप लोग NAB, PODINES पढ़के Anti-Corruption Act 1947 पढ़के और इस पे जो उनकी rules है Anti-Corruption Rule 2014 ये पढ़के further भी clarity आप कर सकते है सबकी बड़ी मिर्बानी Thank you for patient hearing and listening खुदा आफिस पाहँ चाहँ से ओुझ weather pasello वो र coloredशा कर सक्तíamos खुदा लिए सक्तुप multip कर सकते है पाहँ झरहँ आप आपिस पुझध आप भी क्वट स्पूबबवगे झाल झाल